तो देखिए किस तरह से मैं अपने सफ़ेद बालों को काला बनाती हूँ। इस रेमेडी को यूज़ करके आप भी अपने सफ़ेद बालों को काला कर सकते
इस रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए आपको यहाँ पे लेना है एलोवेरा जेल। तो एक चम्मच के तकरीबन यहाँ पे आप एलोवेरा जेल ले लीजिए, ठीक है? एलोवेरा जेल हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे होते हैं। यहाँ पे मैंने पतंजलि की एलोवेरा जेल ली है, जो कि आप हेयर पे और स्किन पे दोनों पे यूज़ कर सकते हैं। तो मैं बता दूँ आपको, ग्रीन वाली जो आती है एलोवेरा पतंजलि की, अगर आप उसे लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिज़ल्ट मिलता है। तो हमारे बालों को वो क्या करते हैं ना, बहुत अच्छे से सॉफ्ट करते हैं, मैनेज करते हैं। अब सफ़ेद बालों के लिए हमें सबसे मेन इंग्रेडिएंट इसके अंदर ऐड करना है, वो वो है हीना लीफ के पाउडर। जी हाँ दोस्तों, जो हेना लीफ होते हैं ये काफ़ी ज़्यादा प्योर होते हैं, Natural होते हैं, इससे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते हैं हमारे बालों में। अगर फंगल इन्फेक्शन की अगर मैं बात करूँ तो हीना उन सारी चीज़ों से बचाते हैं। तो यहाँ पे आपको एक चम्मच के तकरीबन हीना पाउडर लेना है, एक से दो चम्मच जैसे भी आप अपने हेयर लेंथ अकॉर्डिंग इस रेमेडी को प्रिपेयर कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इसे मेन एंड विमेन दोनों यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैं कहना चाहूँगी कि छोटे बच्चे अगर आप हैं जैसे पंद्रह साल के तो आप यूज़ ना करिएगा, क्योंकि अगर आपके बाल सफ़ेद हैं, जैसे बड़ी उम्र में बाल सफ़ेद हो गए हैं, तब इस रेमेडी को आपको यूज़ करना है, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे कोई केमिकल नहीं है दोस्तों हमने यूज़ किया, बट जो छोटे बच्चे हैं उन जिनके बाल बहुत ज़्यादा सफ़ेद हो जाते हैं उनके लिए मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे वीडियोस बना करके रखी है, ज़रूर चेकआउट करिएगा। यहाँ पे हम ले रहे हैं भृंगराज लीफ पाउडर। जी हाँ दोस्तों, जो भृंगराज होते हैं बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं बालों को काला बनाने के लिए, बालों को सॉफ्ट और शाइनी बनाने के लिए। अगर प्री मैच्योर, देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्री मैच्योर ग्रेइंग हेयर से अगर आपको बचना है तो भृंगराज पाउडर आप जरूर यूज करिए। इसे आपके बालों को स्ट्रेंथन मिलती है, रूट से आपके बाल जो है ना वो स्ट्रांग होते हैं, रूट से ही आपके बालों को एकदम से जड़ों से काला बनाने का काम करती है, ठीक है। एक चम्मच के तकरीबन आपको यहाँ पे भृंगराज पाउडर ले लेना है फ्रेंड्स। ये आपके प्रिवेंट करेगा हेयर लॉस। अगर बहुत ज्यादा बाल टूट रहे हैं ना तो आप जरूर इस भृंगराज पाउडर को यूज करिए। बाल सफेद हैं तब भी आप अपने इस डाई को प्रिपेयर कर सकते हो। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया किस तरह से मैं इसे यूज करूंगी, वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाली हूँ। इन दोनों चीजों को आपको लेना है यहाँ पे। अब हम यहाँ पे सबसे मेन इंग्रेडिएंट ऐड करने वाले हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि जो काला कत्था होता है दोस्तों, वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं बालों को रंगने के लिए। अगर इंस्टेंटली अगर आप अपने बालों को रंगना चाहते हो तो काला कत्था आप ज़रूर लेकर के रख लीजिए। बाजार में काला कत्था अब आसानी से हर जगह मिल जा रहा है और वैसे तो अमेज़न पे अगर आप चेक करोगे तो अमेज़न पे भी आपको ये काला कत्था मिल जाएगा। तो चलिए, हमने इतनी सारी बातें कर ली और काला कत्था मैं यहाँ पर लेकर आई हूँ। बहुत ज़्यादा नहीं फ्रेंड्स, देखिए मैं काला कत्था का यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी लंबे समय से यूज़ कर रही हूँ। आपने मेरे बालों को देखा, कोई डैमेज नहीं हुई है, उल्टा मेरे बाल काफ़ी ज़्यादा काले हुए हैं और सिल्की हुए हैं, सॉफ्ट हुए हैं। आप मुझे डेली देखते हैं, ऑब्वियसली मैं डेली वीडियो अपलोड करती हूँ आप लोगों के लिए, तो आप मुझे you know face to face भी देख लेते हैं। वैसे मैं लाइव भी करते रहती हूँ तो भी आप मुझे देख सकते हैं। बस आपको आधे चम्मच या फिर एक चम्मच के तकरीबन आपको यहाँ पे काला कत्था ऐड करना है।
इन सारी चीज़ों को आपको मिक्स करने के लिए फ्रेंड्स आपको मैजिकल वाटर प्रिपेयर करना है। वो मैजिकल वाटर मैं आप लोगों को बताऊँगी कैसे आप प्रिपेयर करोगे। देखिए फ्रेंड्स, काला कत्था की वजह से जो बाल हमारे काले होते हैं ना, ये नेचुरली काले, नेचुरली काले होते हैं, इसमें कोई भी केमिकल एडेड नहीं होते हैं, इसीलिए ये हमारे लिए बालों के लिए बहुत ज़्यादा सेफ होते हैं और हर्बल है, ठीक है। इसीलिए इसका एप्लीकेशन यूज़ करके आप अपने बालों को नेचुरली काला करते हो। बहुत सारी केमिकल या फिर डाई या फिर मार्केट वाली कोई भी चीज़ आपको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। वैसे तो मैं रिव्यूज़ देने के लिए आप लोगों के साथ में बहुत सारी वीडियोज़ आप लोगों के साथ शेयर करते रहती हूँ, पर्सनली रिव्यूज़ भी देती हूँ। किसी प्रोडक्ट को अगर आप यूज़ करें तो कैसे करोगे, वो मेरा जेन्युइन रिव्यू होता है दोस्तों। तो यहाँ पे हम इस वाटर को चलिए अब ऐड करते हैं जो मैजिकल वाटर। सबसे पहले इस वाटर को प्रिपेयर करने का जो तरीका है ना, सबसे पहले आप वो देख लीजिए।
सो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे एक कप वाटर लेना है और यहाँ पे हम ऐड करने वाले हैं चाय की पत्ती। यहाँ पे आपको लेना है फेनिग्रिक, जिसे हम मेथी दाना कहते हैं, और इन सारी चीज़ों को ऐड करने के बाद आपको ऐड करना है यहाँ पे करी लीव्स। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से आपको मिक्स करना है, सारी न्यूट्रिशन वाटर में आ जाएंगे। उसके बाद आप इसे स्ट्रेन आउट कर लेंगे। ये बहुत अच्छा होता है आपके बालों को लंबा, काला और घना बनाने के लिए, क्योंकि हमने इसमें मेथी दाना और करी लीव्स और चाय पत्ती का इंग्रेडिएंट जो यूज़ किया ना दोस्तों, काफ़ी समय से इसे यूज़ कर रही हूँ और बहुत अमेजिंग सा रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलता है।
देखा आपने, इस मैजिकल वाटर को हमें रेडी कर लेना है इस तरह से। और क्या करना है, धीरे धीरे से गर्म पानी ही लीजिएगा और गरम गरम पानी से ही आपको ये इस तरह से आपकी रेमेडी को रेडी कर लेना है। यहाँ पे मैं इस तरह से कांच की you know इसमें लेकर प्रिपेयर कर रही हूँ। कांच की ही ग्लास या फिर कोई प्लास्टिक की ग्लास हो ना तो दोस्तों आप उसमें ही प्रिपेयर करिए। ये देखिए आपका जो इंस्टेंट हेयर डाई है, ये अपने बालों पे अगर आप यूज करेंगे तो बाल आपके सफेद बाल जो हैं वो काले होंगे। प्री मेच्योर ग्रेइंग हेयर के लिए तो काफी अच्छा है, क्योंकि सारी जो चीजें हैं ये नेचुरल है। अच्छी तरह से देखिए इस तरह से ये आप कलर भी देख सकते हो, आप लोगों के सामने लाइव है। जैसे हमने ये रेमेडी प्रिपेयर की है ना दोस्तों, इसी तरह से आपको ये प्रिपेयर करना है। अपने बालों पे इसे कम से कम एक घंटे जरूर लगा करके छोड़िए। फिर आपके बाल जब काले हो जाएंगे तो आपको इस तरह से महीनों महीनों तो आपको बिल्कुल भी कोई डाई लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। नेचुरल और सेफ तरीका है दोस्तों। और बहुत सारे लोगों के ऐसे भी कमेंट्स आते हैं कि दीदी आपके पास जो प्रोडक्ट है वो काफी ज्यादा अच्छे होंगे, हमारे प्रोडक्ट तो वर्क नहीं करते हैं। डियर, मैं आप लोगों को यही कहूंगी कि आप जब भी प्रोडक्ट बाय करो तो जेन्युइनली बाय करो, चाहे पंसारी की दुकान से ले लीजिए, चाहे अमेज़न से या ऑनलाइन ले लीजिए। बहुत अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स लेंगे तो 100% रिजल्ट मिलता है दोस्तों, बिलीव मी। और इसे मैंने यूज किया, काफी अच्छे हो जाते हैं बाल, हेल्दी होते हैं, बाउंसी भी होते हैं। I hope दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगी। और देखिए चलिए इसे अब हम अप्लाई कर लेते हैं अपने बालों पे। इसका एप्लीकेशन हमें लगा करके आप लोगों को दिखाऊंगी अभी।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं और बालों को अच्छी तरह से आपको कोम कर लेना है। अब सबसे पहले मैंने अपने बालों को देखिए धो लिया था। मॉर्निंग में आप अपने बालों को अच्छी तरह से वॉश कर लीजिए। थोड़ा बहुत अगर पानी रह जाए बालों के अंदर तो चल जाता है, लेकिन मेक श्योर कि आप अपने बालों को साफ़ सुथरा और धोने के बाद ही अपने बालों पे इसका एप्लीकेशन लगाएं, ठीक है। और देखिए अभी बाल कैसे एकदम से गीले गीले से हैं, थोड़े बहुत हल्के गीले हैं मेरे, और पूरी जो रेमेडी है ना उसको अच्छी तरह से इस तरह से अप्लाई करना है। आप लोगों को यहाँ पे थोड़ा सा जो कलर है देखने के लिए मिलेगा ही, क्योंकि मैं इसे इम्प्लीमेंट कर रही हूँ और काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट है। अब देखिए क्या करना है, आपको थोड़े थोड़े सेक्शन वाइज लेना है और अच्छी तरह से यहाँ पे पीछे एक अम्बोड़ा बना लेना है जिसे हम बन कहते हैं। और थोड़ी थोड़ी सी जहाँ पे भी आपको जैसे लगे आप अपने पूरे सफ़ेद बालों पे लगाएं, चाहे तो फिर अपने पूरे के पूरे बालों पे लगाएं तो भी ये बहुत अच्छी रेमेडी है, काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और बहुत अच्छे से वर्क करती हैं। सो, सारे बालों पे इसे लगाना है और एक घंटे के लिए कम से कम इसे छोड़ देना है। देखिए इस तरह से मैं सेक्शन वाइज करके बन बना रही हूँ ना, बिल्कुल आप भी इसी तरह से करिए। लंबे बाल हैं ना दोस्तों, तो इसको थोड़ा सा केयरफुली आपको करना है क्योंकि बाल आपके बीच में से टूटे ना, तो उसका आपको थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। अगर देखिए किसी के आप हेल्प लेके करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। मैं तो यहाँ पे अकेले ही करती हूँ अपने बालों को, लंबे बाल हैं फिर भी मैं इसे मैनेज कर लेती हूँ। और पूरा अच्छी तरह से आप देखिए मैं इसकी कोटिंग जो है ना उसे ऊपर से बहुत अच्छे से लेप लगाने वाली हूँ। तो इस तरह से आपको पूरा लेप लगा करके अच्छे से छोड़ देना है और एक घंटा मैं इसे इस तरह से छोड़ूंगी और एक घंटे के बाद जो मेरे बाल कलर होंगे ना दोस्तों, अमेजिंग सा रिजल्ट आता है। इससे आपके जो बाल हैं नेचुरली ब्लैक होते हैं, ना कि कोई आपको केमिकल वगैरह लगाने की कभी ज़रूरत पड़ती है। सो ये नेचुरल और सेफ़ तरीका है जिसे आप अपने सफ़ेद बालों को कवर कर सकते हो, काला बना सकते हो। I hope दोस्तों आज की वीडियो आप लोगों को ज़्यादा हेल्पफुल लगी होगी। पसंद आए तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिए इसे और इम्प्लीमेंट ज़रूर करिएगा। आपका फीडबैक मुझसे ज़रूर शेयर करिएगा। अमेजिंग सा रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेगा फ्रेंड्स।